हेलो माय डियर फ्रेंड्स, नमस्कार। Welcome to online GYAN BY ANAND. तो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लाए हैं उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित उत्तराखंड forest guard bharti परीक्षा की आज की महत्वपूर्ण अपडेट। जैसा कि दोस्तों आप लोग अवगत हो, विगत 16 फरवरी 2020 को हुई उत्तराखंड forest guard bharti परीक्षा ने एक साल पूरा ड्रामाडोल किया और अभी तक भी इसका परिणाम घोषित नहीं हुआ है। दोस्तों इसमें अभी भी बना हुआ है संशय की जो छप्पन अभ्यर्थी पकड़े गए थे उसमें से फर्स्ट एसआईटी रिपोर्ट में इकतीस की पहचान ही हुई है, अन्य की पहचान अभी तक नहीं हो पाई है। तो उत्तराखंड forest guard bharti परीक्षा पर आज हम बताएंगे संतोष बडोनी जी का क्या प्रेस वार्ता में जवाब आया है। तो बने रहें वीडियो के अंत तक साथियों। उत्तराखंड संबंधित किसी भी भर्ती अपडेट के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़िए और आपको बता दें सब्सक्राइब कर कर हमारे बेल आइकन को ऑन को जरूर ऑन करें। साथियों हमारे व्हाट्सअप ग्रुप को आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो उसको भी ज़रूर ज्वाइन कर लें। वीडियो आपको हेल्पफुल और अच्छी लगती है तो लाइक करना और शेयर करना ना भूलिएगा। दोस्तों forest guard bharti परीक्षा 10 केंद्रों पर होगी दोबारा। आज की फ्रंट पेज पर आज की टैगलाइन है साथियों, उत्तराखंड forest guard की परीक्षा 10 केंद्रों पर ही दोबारा होगी। जानने का प्रयास करते हैं पूरी न्यूज को। तो पुलिस रिपोर्ट, संतोष बडोनी जी का कथन आपको सुनवाते हैं। तो पुलिस की दूसरी रिपोर्ट अभी तक नहीं मिली है। रिपोर्ट मिलने के बाद ही परीक्षा की जारी तारीख जारी होगी। सिर्फ सीमित परीक्षा ही कराई जाएगी। दोस्तों जो 10 केंद्रों पर हरिद्वार में उत्तराखंड forest guard bharti परीक्षा के नकलची पकड़े गए थे, 10 केंद्रों को चिन्हित किया गया है, उन पर ही उत्तराखंड forest guard bharti परीक्षा होगी। आज का सबसे बड़ा विचार उत्तराखंड संतोष बडोनी जी ने जो सचिव हैं उनने दिया है। तो उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित तो हरिद्वार जिले में 10 केंद्रों को forest guard bharti परीक्षा दोबारा कराने की तैयारी कर रहा है। इन सभी केंद्रों पर नकल की पुष्टि हुई थी, मगर आरोपियों की शिनाख्त अभी तक नहीं हुई है। सिर्फ केंद्रों की शिनाख्त हो चुकी है, बल्कि साथियों जो आरोपी थे जिनने नकल की थी उनका चिन्ह अभी तक नहीं हुआ है। पिछले साल फरवरी में हुई परीक्षा आप लोग अवगत हो इससे। तो छियानबे हज़ार छियानबे हज़ार के करीब युवा उत्तराखंड के इसमें सम्मिलित थे इस परीक्षा में। तो इस प्रकार पुलिस ने छप्पन अभ्यर्थियों को नकलची में पकड़ा है। इकतीस की पहचान अभी तक एसआईटी फर्स्ट रिपोर्ट में आ चुकी है। तो पुलिस की दूसरी रिपोर्ट अभी तक उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के पास नहीं पहुंची है। उनका कहना है कि यदि इसमें पहुंच जाती है तो हम जो दस केंद्र हैं परीक्षा के उनमें उनको ही कराएंगे दोबारा परीक्षा। तो दोस्तों क्या अभी भी इसमें संशय बना हुआ है? हम नहीं कह सकते कि परीक्षा दोबारा होगी या रद्द होगी, क्योंकि अभी तक ऑफिशियल न्यूज़ इसकी नहीं आई है। तो बने रहे हमारे साथ चैनल के साथ, हम आपको लाइव अपडेट देते रहेंगे समय समय पर जैसे ही कोई न्यूज़ अपडेट आती है। तो तब तक के लिए साथियों जय हिंद। आपको बना रहे हमारे साथ। और आपको बता दें उत्तराखंड forest guard bharti परीक्षा पर भी ऑफिशियल न्यूज़ जो है कोई नहीं आई है, आप भ्रमित नहीं हुए। बहुत बहुत धन्यवाद। God bless you.